मैं राजेश गौतम, उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। आज हम यूनिट टू में सूचना समाज की अवधारणा एवं विशेषताओं के बारे में हम अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम प्रस्तावना के बारे में कुछ चर्चा करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, सूचना एक मानवीय विचार है और कहा जा सकता है कि जब जानने वाला तथा जानकार के बीच कोई अंतक्रिया होती है तो वहीं सूचना की उत्पत्ति होती है। आज के युग में जिन देशों की सूचना की उपलब्धता का बाहुल्य है, वे सभी देश शक्तिशाली और संपूर्ण और पूर्ण विकसित माने जाते हैं। इसलिए ज़्यादातर पाश्चात्य देशों में इन्होंने सूचना को अत्यंत समृद्ध और शक्तिशाली बनाया गया है। किसी भी राष्ट्र के विकास एवं उन्नति एवं संपन्नता के लिए उस देश की सूचना प्रणाली के शक्तिशाली होना अत्यंत आवश्यक है। समाज में जो परिवर्तन और क्रांति हुई है वह सूचना के कारण ही हुई है। सूचना ने सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति पर बहुत ही प्रभाव डाला है। उद्देश्य, इस इकाई में हम निम्न तथ्यों पर चर्चा करेंगे। पहला, सूचना की अवधारणा का अर्थ, सूचना की विशेषताओं व सूचना के विभिन्न क्षेत्रों के प्रभाव के बारे में, सूचना की सामाजिक व्यापकता के बारे में, सूचना प्रावधान और प्रसंग के बारे में, सूचना के अर्थशास्त्रीय स्वरूप के बारे में, सूचना पद्धति एवं सेवाओं के अर्थशास्त्र के बारे में, सूचना समाज का अर्थ, प्रभाव एवं विशेषताओं के बारे में और समाज की सूचना समाज में परिवर्तित होने के कारणों के बारे में। सूचना की अवधारणा व्यापक अर्थ में सूचना विषय, तथ्य, घटना आदि से संबंधित है। सूचना का पद अर्थ सूचित करना, कहना, समाचार, ज्ञान, समझ, बुद्धि और जानकारी से बताई गई बात, तथ्य आदि से होता है। सूचना की उत्पत्ति फॉर्मेटिया अथवा फॉर्मा शब्द से बना है। दोनों ही शब्द किसी वस्तु के आकार एवं स्वरूप को प्रदान करने के अभिप्राय के व्यक्त करते हैं। डेटा सूचना बनाती है और सूचना से ज्ञान तथा विषय का निर्माण होता है। सूचना वही होती है जो अर्थपूर्ण हो और जिसका उपयोग हो सके। सूचना पद का उपयोग डेटा, इंफॉर्मेशन तथा नॉलेज के लिए किया जाता है, लेकिन ये तीनों शब्द पूर्णतया भिन्न है। यद्यपि आवश्यक नहीं है, तथापि अंततः डेटा सूचना को उत्पन्न कर सकता है। सूचना अनेक प्रकार की होती है: डेटा, सूचना, ज्ञान और विषय। इससे यह स्पष्ट होता है कि सूचना क्या है। परिभाषाएं।
सूचना को परिभाषित करना अत्यंत कठिन है, फिर भी हम दो विद्वानों जिसमें जे एस सेरा के और नॉर्बर्ट वेनर के परिभाषाओं की चर्चा करेंगे। जे एस सेरा के अनुसार सूचना के उपयोग जिस रूप में जीव वैज्ञानिक एवं ग्रंथालय करते थे उसे तथ्य कहते हैं। यह एक उत्तेजना है जिसे हम ज्ञानेंद्रियों द्वारा प्राप्त करते हैं। यह एक मात्र प्रकार का तथ्य हो सकता है अथवा तथ्यों के संपूर्ण समूह हो सकता है तथा यह एक इकाई हो सकती है और यह एक विचारधारा की इकाई होती है। नॉर्बर्ट विनर के अनुसार बाह्य जगत के साथ जो विनिमय होता है तथा जब हम जिसके साथ सामंजस्य स्थापित करते हैं और अपने सामंजस्य को जिस पे अनुभव करते हैं उसकी विषय वस्तु के नाम को सूचना कहते हैं। सक्रियता और प्रभावशाली ढंग से जीने के अभिप्राय को सूचना के साथ जीना है। सूचना की मुख्य विशेषताएं जो इस प्रकार हैं। सूचना का निष्कर्ष एवं संक्षिप्तकरण किया जा सकता है। नेक्स्ट, सूचना का विश्लेषण किया जा सकता है। नेक्स्ट, सूचना की समुचित संरचना होती है। नेक्स्ट, सूचना का अनुवाद किया जा सकता है। नेक्स्ट, इसको किसी अन्य स्थान पर प्रतिनियुक्ति की जा सकती है। यह स्मरण रखने, हस्तांतरण करने, नष्ट करने तथा प्रसार करने वाली हो सकती है। सूचना स्थिर न होकर गतिशील होती है। सूचना का मूल्यांकन हो सकता है। सूचना मूल्यांकन योग्य होती है। यह एक अन्य प्रकार के माध्यमों से परिवर्तित की जा सकती है। पुस्तकालय और सूचना प्रावधान। पुस्तकालय अपने कम बजट में ज़्यादा से ज़्यादा संदर्भ सूचना सेवा अपने पाठकों को उपलब्ध कराते हैं। इसके लिए अपने पाठकों को ट्रेनिंग भी देते हैं, जैसे संसाधन का ज्ञान, सूचना अधिगम और कौशल इत्यादि का ज्ञान, जिसके तहत पाठक स्वयं पुस्तकालय में सन्निहित पाठ सामग्रियों एवं अन्य सूचनाओं का अध्ययन कर सकता है। सूचना प्रावधान का भविष्य। पुस्तकालय के कुछ मुख्य कार्य जैसे सूचनाओं एवं प्रलेखों को प्रबंध करना और पुनः प्राप्ति योग्य बनाना है, लेकिन अब सूचनाओं का स्वरूप और उनके संग्रह और प्रबंध करने की प्रणाली पूरी तरह परिवर्तित हो गई है। अब सूचना प्रावधान के नए नए आयाम सामने आ रहे हैं। पुस्तकालयों की सूचना प्रावधान के लिए अपनी उपयोगिताओं एवं उनकी ज़रूरतें आदि की जानकारी जानना अति आवश्यक है, जिसके लिए पुस्तकालय योजना बनाकर उनको क्रियान्वित करना चाहिए। सूचना पद्धति और सेवाओं का अर्थशास्त्र। यहाँ पे स्पष्ट है कि सूचना प्रबंध की बातें हो रही हैं। कहा जा सकता है पुस्तकालय और सूचना केंद्रों, उनकी सेवाओं से संबंधित सार्वजनिक पुस्तकालय हमेशा ही जनता की अर्थशास्त्र के मायने समझी जाती है।
क्योंकि इनकी सेवाओं का लाभ पूरे समाज को होता है। इसलिए सरकार हमें अनुदान देती है, परंतु बदलते हुए परिवेश में उस अनुदान की कमी पाई जा रही है। इसको देखते हुए सूचना पद्धति, इस सूचना पद्धति के माध्यम से उन सूचनाओं को हम संकलित करने के हेतु एक अर्थशास्त्रीय बजट तरीके से हम उसको प्रावधानित करते हैं। इसलिए सभी विभाग अर्थशास्त्र पे जोर दे रहे हैं। वर्तमान में सूचना प्रौद्योगिकी का आगमन हुआ है और उसको सेवाओं में ध्यान रख के अब C A S and S D I अनुक्रमणिकाकरण, सार सेवाएं व नई नई सेवाएं, इंटरनेट, ई जगत इत्यादि सब पुस्तकालय अर्थव्यवस्था के कारण शुरू कर दिए गए हैं। सूचना स्रोत के रूप में संस्था, किसी भी संस्थाएं के कुछ अपने उद्देश्य होते हैं और उन्हीं उद्देश्यों के आधार पे वो संस्थाएं अपने इंफ्रास्ट्रक्चर व सारी सूचनाएं निर्धारित करते हैं। ये अपने संस्थाओं से संबंधित विभिन्न प्रतिवेदन, रिपोर्ट या प्रकाशनों के औपचारिक माध्यम से इसका प्रसारित करते हैं और शेष सूचनाएं फाइलों में संकलित की जाती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रकाशित और अप्रकाशित सूचनाओं के संग्रह का उत्पत्ति संस्थाओं से होती है। सूचना समाज की अवधारणा, यदि हम सूचना समाज की अवधारणा की बात करें तो सूचना समाज, समाज के सभी व्यक्ति पे सूचना का व्यापक प्रभाव पड़ा है, चाहे वह किसी भी व्यापार से संबंधित हो या उद्योग धंधे से संबंधित हो या शिक्षण संस्थाओं से संबंधित हो। और देखा जाता है यह साथ साथ आर्थ सामाजिक और आर्थिक स्थिति भी, भी इनके प्रभाव पड़े हैं। सूचना के सभी क्षेत्रों पर प्रभाव के कारण समाज की दशा एवं दिशा दोनों ही बदल गई है। सूचना समाज का अर्थ, सूचना समाज शब्द में सामाजिक एवं सूचना विज्ञान के अंतरिक विषय पक्ष प्रदर्शित होता है। इस दृष्टि से यह उत्पत्ति व प्रक्रिया दोनों ही व्यक्त करता है। मार्टिन ने सूचना को आर्थिक एवं औद्योगिक शक्ति माना है, जो सामाजिक क्रम एवं स्तर से परिवर्तन लाने की परिघटना की कार्य करती है। सूचना समाज के सभी तत्वों जिसमें शामिल होते हैं, जैसे श्रम, बुद्धि एवं तकनीकी इत्यादि। सूचना समाज एक समाज जिसमें सभी गतिविधियों एवं आधारभूत निवेशों के रूप में सूचना पर केंद्रित रहती है। सूचना समाज के विभिन्न क्षेत्रों पर प्रभाव।
सूचना के प्रभाव समाज पे इतना व्यापक रूप से पड़ा है कि हमारे दैनिक जीवन पे सभी स्तर पे ये प्रभाव दिखाई देता है। सबसे पहला शिक्षा पे प्रभाव। आज प्राथमिक स्तर से लेके अनुसंधान स्तर तक इन सभी पे सूचना का व्यापक प्रभाव पड़ा है। आज बच्चों से लेकर हम यदि अनुसंधानकर्ता को देखते हैं तो हम देखते हैं कि छोटी से छोटी सूचनाएँ ये इंटरनेट के माध्यम से या किसी एब्स्ट्रैक्ट्स के माध्यम से या इंडेक्सिंग के माध्यम से ये सूचनाएँ ये प्राप्त करते हैं। और जो संस्था और स्वयं शिक्षण संस्था, वो शिक्षण संस्था के लिए अत्यंत ही फायदेमंद होती है। अनुसंधान एवं विकास पे प्रभाव। जैसा कि हम जानते हैं कि सूचना का अनुसंधान पे विशेष प्रभाव पड़ा है। अनुसंधान के लिए नित्य प्रतिदिन हमें खोज की आवश्यकता होती है। यह खोज देशों विदेशों में पर्याप्त सूचनाओं के आधार पर की जाती है। जैसे अनुसंधान के क्षेत्र में परीक्षण, अनुसंधान विधियों के आगमन, सक्रिय उपकरणों एवं की सूचना। अनुसंधान के क्षेत्र में परीक्षण, अनुसंधान अनुसंधान विधियों के आगमन, सक्रिय उपकरणों एवं सूचना प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग उच्च स्तर की सूचना सेवा तथा समस्त रूप में समर्पित एवं बौद्धिक क्षमता से युक्त आज गुणवत्ता के असाधारण रूप से वृद्धि हुई है। व्यापार उद्योग धंधे पर प्रभाव। औद्योगिक एक व्यापारिक इकाई चाहे किसी भी राष्ट्र में हो, अपना आधुनिकीकरण हेतु विभिन्न नवीनतम उपकरणों या नवीनतम प्रौद्योगिकियों को अपना रही हैं। इस प्रकार व्यापार एवं उद्योग धंधे भी सूचना के प्रभाव से अछूते नहीं हैं। सरकार पे प्रभाव। सरकार अपने सभी क्रियाकलापों, सांख्यिकी डेटा संग्रहित एवं व्यवस्थित और प्रसारित करती हैं, जिससे सरकारी योजनाओं को विशाल मात्रा में सूचना संसाधन के रूप में होती है। अतः आज सूचना प्रौद्योगिकी सरकारी क्रियाकलापों के अत्यंत व्यापक रूप में लाई जा रही है। व्यक्ति के दैनिक जीवन पर प्रभाव। एक असाधारण व्यक्ति भी अपने प्रतिदिन के कार्यों में सूचना की आवश्यकता को अनुभव करता है। किसी को फसल उगाने की, किसी को बागवानी करने की, किसी को गृह साज सज्जा, खाना बनाने व बच्चों के लालन पालन एवं गृहस्थी को कार्य हेतु, तो वह सूचनाओं का अभिगम प्राप्त कर अत्यंत सरल तरीके से उस कार्य को कर लेता है। मनोरंजन एवं संस्कृतियों पर प्रभाव। आजकल सभी देशों अपने प्रसारण टेलीविज़न नेटवर्कों के माध्यम से मनोरंजन और आमोद प्रमोद के दृश्य प्रचारित करते हैं, जो विश्व के प्रत्येक स्थान तक पहुंचता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि ज्ञान एवं संस्कृति की संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक स्थानांतरित होने का सशक्त माध्यम है। पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान के क्षेत्र में प्रभाव। पुस्तकालय अपने संग्रहित किए हुए संग्रह की सूचना सूची के माध्यम से पाठकों तक पहुंचाते हैं। कुछ समय तक यह समझा जाता था कि पुस्तकालय की सेवा सीमित व निष्क्रिय ही रहेगी, परंतु प्रौद्योगिकी के आगमन से प्रलेखों की भौतिक संस्कृति, प्रलेखों की भौतिक आकृति, पाठकों की असीमित आशाएं, सीमित धन संसाधन आदि में पुस्तकालयों के अपने स्वरूप को बदलने तथा पाठक के सेवाओं पर आधारित होने पर मजबूर कर दिया है। आजकल पुस्तकालय एवं सूचना केंद्रों को, सूचना केंद्रों में पाठकों को email, fax, printer, DVD, CD पे डेटा लेने एवं इलेक्ट्रॉनिक जर्नल ओपेक द्वारा सुविधाएं मिल रही हैं। यह सब सूचना एवं प्रौद्योगिकी का ही then है। सूचना समाज की विशेषताएं। सूचना की मुख्य विशेषताएं, उपयोगकर्ता को उसके वांछित सूचना त्वरित एवं सही स्वरूप में उपलब्ध होना। कंप्यूटरीकरण और सूचना प्रौद्योगिकी में रोजगार के अवसर पैदा किए हैं। सामान्य जनता में अब सूचना की जागरूकता देखी जा सकती है। सूचना का प्रयोग आजकल आर्थिक संसाधन के रूप में किया जाता है। सूचना सेवाएं दूरसंचार पर आधारित होती हैं। सूचना उपयोगकर्ता प्राय सभी देश विकसित हो या विकासशील देश सूचना एवं सामग्री का संग्रह प्रक्रिया इस प्रकार करता है कि उपयोगकर्ता को उसके काम की ज्ञान सामग्री, सूचना सामग्री मिल जाए तथा वह लाभान्वित हो सके। सूचना प्रयोग के अवरोधक तत्व। सूचना प्रवाह में जो रुकावटें, समस्याएं वो अवरोध आते हैं, उन्हें हम सूचना संप्रेषण के अवरोधक तत्व कहते हैं। भाषा। प्राय प्रत्येक देश की भाषा अलग-अलग होने के कारण यह संभव नहीं हो पाता कि सूचना का आदान प्रदान व्यापक स्तर से हो सके। समय दो प्रकार के अवरोधक बनता है। पहला तो समय उपयोक्ताओं को सूचना प्राप्त न होना और दूसरा प्रकाशन में लगने वाला समय। सूचना जब प्रकाशित नहीं हो पाती और जब प्रकाशित होती है तो वह पुरानी हो जाती है, जिसकी उपयोगिता कम हो जाती है। आर्थिक समस्या। वर्तमान में पत्र पत्रिकाओं की कीमतें इतनी बढ़ गई हैं कि पुस्तकालय इनको खरीद नहीं सकता और दूसरा कारण वित्तीय सहायता बढ़ाने के बजाय कम होती जा रही है। प्राय ऐसी दशा में विदेशों से पत्र पत्रिकाएं व पुस्तक में सन्निहित सूचनाओं को प्राप्त करने में बाधा उत्पन्न होती है। प्रक्रियात्मक जटिलताएं। प्राय देश विदेश में प्रकाशित पुस्तकें एवं पत्र पत्रिकाओं को क्रय करने में जटिलताएं आती हैं, जैसे ऑनलाइन क्रय करना व धनराशि संप्रेषण करना इत्यादि सामान्य उपभोक्ताओं के लिए जटिल जटिल हो जाता है। ऐसी स्थिति में यह भी एक बाधक तत्व है। वर्तमान में सूचनाएं विभिन्न प्रकार के मशीन पठनीय प्रारूप में संग्रहित होने के कारण आम आदमी के बस में नहीं है।
जैसे सीडी, डीवीडी, मैग्नेटिक टेप व डिस्क पेन ड्राइव। इसके अलावा सूचना के प्रारूप विभिन्न प्रकार के प्रारूप में होने के कारण, जैसे पीडीएफ, वर्ड, पेज मेकर इत्यादि में होने के कारण सूचना प्राप्त करने में व्यक्ति को कंप्यूटर के साथ साथ उपरोक्त सभी ज्ञान का होना आवश्यक है। सूचना संप्रेषण के माध्यमों का अभाव। आजकल सूचना संप्रेषण के नवीन उपकरण एवं संसाधन विकसित हो चुके हैं, लेकिन उसमें सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा। अभी भी अव्यवस्थित कुछ क्षेत्रों को छोड़कर सूचना संप्रेषण का माध्यम चाहें जैसे भी हो, उनमें संतोषजनक सामंजस्य नहीं है। अन्य बाधाएं, वातावरणीय शोरगुल, सूचना विस्फोट, पुस्तकालय एवं सूचना केंद्रों का व्यवस्थित अव्यवस्थित होना, पुस्तकालय में अनुसंधान विकास की उपेक्षा, उपयोगकर्ताओं की अभिरुचि में कमी, अनुवाद सुविधा की कमी, समय पर उपयुक्त सामग्रियों का उपलब्ध न होना, सार्वजनिक पुस्तकालयों का अभाव, कर्मियों की सेवा के प्रति उदासीनता, प्रसार एवं प्रोत्साहन का अभाव, निदान की अव्यवस्था एवं सूचीकरण पद्धति की त्रुटियां, सामग्रियों की सार्वभौमिक सुलभता की कठिनाइयां, सूचना की खोज, प्रबंधन व पुनः प्राप्ति में कठिनाई। सारांश, पुस्तकालय विज्ञान अब सूचना विज्ञान बन गया है और सूचना संसार प्रौद्योगिकी के कदम मिलाकर चल रहा है। सूचना समाज का प्रत्येक व्यक्ति पे इसका व्यापक प्रभाव पड़ा है, जिसके कारण आज के मनुष्य के दैनिक व जीवन शैली में सूचना ने बहुत ही प्रभावित किया। यदि उपरोक्त विषय के संबंधित में यदि आपको किसी प्रकार की कोई समस्याएं आएंगी तो आप व्यक्तिगत रूप से विभाग में आकर संबंध आप इसे परीक्षा कर सकते हैं। धन्यवाद।